काशिराम दे प्रिंट के लिए लिखे गए अर्विद कुमार के एक लेख पर अधारित है जिसके लिए हम उनका शुक्र यादा करते हैं जैभीम नमस्कार मैं हूं सुमिछ चोहान और आप देख रहे हैं दे न्यूस बीक तो आईए शुरू करते हैं मानेवर काशिराम के जीवन और सं रहा है उनके परिनिर्वान पर अंबेड करवादी राजनेती के समालोचक और समाजविग्यानी आनंद तेल तुम्डे ने दे एकोनोमिक और पॉलिटिकल वीकली में श्रधांजली देते हुए उन्हें एन अनिगमा कोल काशिराम यानि काशिराम एक आभूज पहली कहा थ तेल तुम्डे ने काशिराम को अनिगमा इसलिए कहा था क्योंकि उन्होंने सतय से उठते हुए मात्र चंद साल में दलितों और वन्चितों की ने केवल एक राष्ट्य पार्टी खड़ी कर दी बलकि देश के सबसे बड़े राज्य यूपी में अपनी पार्टी की सरकार भी बना दी हजारों साल से सताई गई जनता को काशिराम ने अपने बहुजन आंदोलन से जोड लिया ये समकालीन भारती राजनिती के जानकारों के लिए किसी पहेली की तरह है मानेवर काशिराम की लोग प्रियता आज भी बरकरार है भारत में राजनिती का ग्रैमर बदल देने वाले मानेवर काशिराम का उदय सत्तर के दशक में हुआ और उनके इस योगदान की वज़े से उनके समर्थ को और उनके विरोधियों तक ने इस व्यक्तेत्व के महत्व को सुईकार किया काशिराम की बढ़ती लोग प्रियता का अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि उन पर बनने वाली फिल्में, गाने या विडियों इंटरनेट पर वाइरल हो जाते हैं आज कल यूट्यूब पर उनके पुराने भाशन और टीवी चैनलों को दिये इंटर्व्यू भी ढूंड ढूंड कर सुने जाते हैं बोजनों के लिए सत्ता के सिंगासन तक पहुचने का जो सपना बाबा साब डुक्टर अम्बेटकर ने देखा था, मान्यवर काशिराम साहब ने उस सपने को सच कर दिखाया बाबा साहब के महापरी निर्वान के बाद उनके योगदान और सिक्षाओं को एक सोची समझी साजिश के तहद गायब कर दिया गया था उन्हें महस दलितों का नेता स्थापित किया गया और उनकी भूमिका को कॉंग्रेस की सरकारों ने जबरदस तरीके से इग्नोर किया बाबा साब के जाने के करीब दो दशक बाद मान्यवर काशिराम ने उन्हें फिर से जिन्दा कर दिया उन्होंने ना सिर्फ हमबेड करवाद को जन जन तक पहुचाया बलकि बहुजनों के लिए अपने बलबूते सरकार बनानी जैसा चमतकार कर दिखाया आज बचे बचे की जबाँ पर जैभीःम का जो नारा सुनाई देता है वो सिर्फ और सिर्फ मान्यवर काशिराम साहब की वजह से ही है मानेवर काशिराम और उनके संगर्शों के बारे में जब भी बातचीत होती है तो उन पर एक आरोप आम तोर पर लगता है कि वो अमबेटकरवाद से विमुक राजनेता थे अमबेटकरवाद से उनकी विमुकता के पीछे तर्क दिया जाता है कि वो सत्ता हासिल करने के लिए साधनों की पवितरता पर यकीन नहीं करते थे यानि वो सत्ता हासिल करने के लिए किसी के साथ भी हाथ मिला लेते थे जबकि डॉक्टर अम्बेटकर नैतिक मुल्यों के समर्थक थे इनी आरोपो की वज़े से काशिराम की पार्टी बीएसपी को पोस्ट अम्बेटकर राइट यानी अम्बेटकर वाद से बाद की पार्टी कहा गया और उनकी विचारधारों को कुछ लोगों ने काशिराम अब है कुमार दूबे, सतनाम सिंग एचल दुसाद, बदरी नारायन आदी लेखकों ने उनकी विचारधारा पर थोड़ा बहुत प्रकाश डाला है लेकिन इस बीच अभी हाल ही में A.R. अकेला ने काशिराम द्वारा प्रकाशित की गई पत्र-पत्रिकाउं से उनके संपाद की अलेखों और साक्षातकारों को हिंदी में अनुवाद करके कई खंडों में प्रकाशित करवाया है जोंकि काशिराम के विचारों को समगर रूप से समझने में काफी मदद करती है मानेवर काशिराम के संपाद की लेखों को पढ़ने से पता चलता है कि शुरुआती दिनों से ही उन पर अमबेड करवाद से विमोख होने के आरोप लगते रहे थे उन पर ये आरोप ज्यादातर आर्पियाई और दलित पैंथर के लोग लगाते थे अपने लेखों में वो समय समय पर इस आरोप का जवाब भी देते रहते थे उनका मानना था कि जिनकी वज़े से अंबेड करवाद या अंदोलन कमजोर हुआ है वो लोग नहीं चाते कि अंबेड करवाद पुनर जीवित हो क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो जनता के बीच उन्हें अपनी असाफलता का हिसाब देना पड़ेगा दियो प्रेस्ट इंडियन के अपने संपादिके लिखों में काशिराम जगे जगे ये उद्रत करते हैं कि कैसे उनका अंदोलन डुक्टर अंबेड कर का ही अंदोलन है और कैसे वो इसे दिरगायू करने के काम कर रहे हैं इस विशय पर उनका सबसे एहम लेक अप्रेल 1989 में प्रकाशित हुआ था जिसमें उन्होंने अपने विचार की अंदोलन से जुड़े निम्न पहलों के तोर पर चचा की जो कि उनके अनुसार डुक्टर अंबेड कर से ही उन्होंने सीखा था काशिराम ने डुक्टर अंबेड कर द्वारा 1985 में स्थापित डिप्रेस्ट क्लास इंस्टिट की परिभाशा से अंबेड कर वाद की परिभाशा निकाली डुक्टर अंबेड कर के अनुसार डिप्रेस्ट क्लासेज इंस्टिट डिप्रेस्ट क्लासेज के लोगों का संगठन है जो depressed classes के हितों के लिए और depressed classes के लोगों द्वारत चलाया जाता है संस्थान का उदेश्य उन्हें वर्तमान दभी कुछली स्तीती से निकाल कर एक ऐसी स्तीती में पहुंचाना है जहाँ उनको सामाजिक और राजनितिक समानता मिल सके और उनके आर्थिक कल्यान में इजाफा हो इस प्रकार काशिराम के नजरिये से अंबेटकरवाद को देखें तो किसी भी संगठन या फिर संस्थान को अंबेटकरवादी तब ही कहा जा सकता है जब ये पता हो कि उसका उदेश्च है क्या है किस के लिए काम कर रहा है और कौन चला रहा है उस संगठन को और किस के पैसे से वो संगठन चल रहा है ऐसा इसलिए भी जरूरी है कि अमबेट करवादी विचारधारा जातिगत गुलामी के खिलाफ आंदोलन है जो कि बिना आत्म विश्वास, आत्म सम्मान, आत्म निर्भरता और स्वाभिमान का निर्मान की ये संभव नहीं है संगठन, संस्थान, निर्मान किसी भी व्यक्ति या समाज में आत्म विश्वास पैदा करता है क्योंकि उससे उस समाज व्यक्ति को पता चलता है कि वह कुछ भी कर सकता है आत्मे विश्वास व्यक्ति में आत्मे सम्मान पैदा करता है और आत्मे सम्मान यानि सेल्फ रिस्पेक्ट का मतलब है कि अपने सकारात्मक कारिय के वज़े से खुद का सम्मान करना स्वाभिमान का मतलब है कि वेक्ति अपने द्वारा चुने हुए कारिय करे और लोग उसी कारिय के हिसाब से उसका सम्मान भी करें स्वाभिमान की भावना गुलामी के खिलाफ एक सतत संगर्ष के लिए बेहत जरूरी है काशिराम के मताविक अंबेटकर वादियां अंदुलन को आत्म निर्भरता हसिल करने के लिए अपने संसाधन और संचार माध्यम यानि समाचार चैनल और संस्थान और ऐसे संगठन स्थापित करने चाहिए काशिराम की दी हुई अम्बेडकरवाद की ये परिभाशा आज बहुत यहम हो जाती है क्योंकि हाजकल आए दिन बाबा साब अम्बेडकर के नाम पर कोई ना कोई संगठन बनते रहते हैं अंदोलुन की गती शीलता अम्बेडकरवाद को पुनर जीवित करने और उसको गती मान बनाये रखने के लिए मानेवर काशिराम साहब शोधार्तियों से अम्बेडकरवाद पर अपना सैधान्तिक ज्यान और सामजी कार्यकरताओं से अपना व्यवहरिक ज्यान साज़ा करने के अपील करते हैं उनके मुताविक अमबेट करवाद तभी गतिमान रह सकता है जब वो बिना अपनी मूल भावना मिटाए समय के साथ साथ अपने अंदर कुछ बदलाव कर ले। इसके लिए वो बाबा साहब द्वारा सूचनाओं के आदान परदान के लिए समय समय पर शुरू की गई पत्र पत्री काओं जैसे मूक नायक 1920, बहिश्कृत भारत 1927, जनता 1930, समता और प्रभुद भारत 1955 का उधारन देते हैं और अपने द्वारा शुरू किये गए दियो प 1925 में उन्होंने बहिश्कृत हितकारणी सभा बनाई, 1936 में इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी बनाई और 1942 में ओल इंडिया सेड्यूल कास्ट फेडरेशन बनाई, 1956 में उन्होंने रेपब्लिकन पार्टी ओफ इंडिया की संकल्पना की, साथ ही बाबा साहब ने सिधार कॉलेज और मिलिंद कॉलेज की भी स्थापना की, मानेवर काशिराम के मताबिक उन्होंने बाबा साहब से ही प्रेणा लेकर जरूरत के मताबिक बामसेफ, बुद्धिस्ट रिसर्च सेंटर, डियस फोर और बीस पी बनाई, नकारातमक्ता को हटा कर नई उर्जा का प्रव कॉल पैदा करती है, जिससे की समाज में भै और निराशा बढ़ जाती है, और ऐसी स्थिति यथा स्थितिवाद को भी जनम देती है, यानि जैसा चल रहा है वैसा चलने देने वाली मान सिकता, जहां लोग अपनी शमता पर ही शक करना शुरू कर देते हैं, इसके मताबिक कारपियाई और दलित पैंथर की असफलता का यही परिणाम हुआ, इसके उधरन के तोर पर वो बाबा साहब के धर्मांतरन की रजत जैनती पर 14 अक्टूबर 1975 को नागपुर में हुए बोध सम्मिलन में पास हुए प्रस्ताव को देते हैं, जिसमें कहा गया है कि सरकार और दूसरे लोगों को हमें उठाना चाहिए, नहीं तो हम कभी उठ नहीं पाएंगे। पे बैक टू सुसाइटी की अवधारना पर भी जोर दिया। समाज में नकारातमकता फैलाने वाले नेताओं को चिनित करने के लिए उन्होंने चमचा यूग जैसे किताब लिखी। क्यूंकि उनके मताबिक आरक्षित सीटों से चुनकर आने वाले नेता अपने समाज के आ अकारातमकता ना फैले इसके लिए सेपरेट इलेक्टोरेट यानि अलग चुनाव शेतर की अपनी मांग छोड़ दी। नवंबर 1982 के अपने संपादकिया लेक में उन्होंने इसके व्यापक कारण भी बताए हैं। अपने अंदोलन में नई उर्जा भरने के लिए उन्होंने अन्याय मुक्षेतर की अवधारना की बात की जिसके तहत अक्टूबर 1983 में होश्यारपूर और नागपूर को अन्याय मुक्षेतर के तोर पर ग्रेन किया गया। इसी कड़ी में उन्होंने जापान में अनुरोद किया कि दुनिया भर में जहां कई भी भी भीदवाओं के खिलाफ संगर्श हो रहा हो उसके पक्ष में खड़े हो ताकि भविश्य में उनके हितों की सुरक्षा हो सके। केंद्र बना कर रखा क्योंकि पूना से ही पेश्वा साशन की शुरुआत हुई थी। अपने लेखों में वो गाएं को आगे करके की जाने वाली राजनीती से लेकर सामपरदाइक दंगों में दलितों की सैभागिता पर भी आगा करते रहते थे। अंबेटकर जैनती मना कर छुटी नहीं कर लेनी चाहिए बलकि अपने रोज मरा की जिंदगी में भी बाबा साब की सिक्षाव को जीना चाहिए। ब्रामनवाद के प्रतीक चिनों के ही बहिशकार के तोर पर उन्होंने भगवान बुद्ध के बहुजन हिताय बहुजन सुखाय को अपने आंदोलन का मुख्य धे बनाया। मानेवर कांशिराम के मताबिक डुक्टर अंबेटकर के बाद अंबेटकर वादी अंदोलन के असफल होने का एक बड़ा कारण उनके अनुयायों द्वारा अंदोलन के सामाजिक, राजनितिक और धार्मिक आयाओं को एक दूसरे से मिला देना था। उनके मताबिक खुद बाबा साब अपने जीवनकाल में इससे बचते रहे। इसके उधारन सोरूप वो बाबा साब के लखनों में दिये किसी भाशन को उद्रित करते थे। जहां वो कहते हैं कि जिनकी आवशकता एक है उन्हें एक दूसरे के साथ जुड़ जाना चाहिए मानेवर काशिराम ने कहा कि वो अपने जीवनकाल में आंदोलन के विभिन आयामों को एक दूसरे में मिलाने की गलती कभी नहीं करेंगे। अपने समय की समस्याओं को बाबा साब अम्बेटकर के विचार और संदेश से जोडते हुए मानेवर काशिराम साब अम्बेटकर को नई बुलुंदियों तक ले गए मानेवर का शिराम ना सिर्फ बहुजन राजनेती का बलकि भारतिय लोकतंत्र के इतियास का वो चमतकार हैं जिने युगो युगो तक युँ ही याद किया जाता रहेगा ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट के जरीए जरूर बताएं और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें मेरी सायों के अजरा परवीन और मुझे यानि सुमिच जोहान को इजाज़त दीजिए अगले वीडियो में मिलते हैं